क्या आपने कभी dahi Ki Chutney खाई है? आज मैं आप लोगों के लिए यही रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम लोग बनाने वाले हैं dahi Ki Chutney. बहुत ही क्विक रेसिपी है और बहुत ही फ्लेवरफुल बनकर आती है ये chutney. और आप देख ही सकते हैं बहुत ही बढ़िया सा कलर और बहुत ही बढ़िया सा टेक्सचर निकल कर आया है इस chutney का। और स्पेशल बात यह है कि आप इस chutney को बहुत सारी चीज़ों के साथ सर्व कर सकते हैं, चाहे वो इडली हो, डोसा हो, रोटी हो, चपाती हो या फिर इवन आप खिचड़ी के साथ भी इस chutney को सर्व कर सकते हैं। तो चलिए फिर बिना देर करते हुए इस dahi Ki Chutney की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं रिया और आपका स्वागत है Recipes With Riya में। Dahi Ki Chutney बनाने में बहुत ही आसान होती है और इसके फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट होते हैं। बहुत ही झटपट से बन जाती है dahi Ki Chutney. तो आप इस dahi Ki Chutney की रेसिपी को कभी भी बना सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आ जाए तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर कर दें।
सबसे पहले हम एक ब्लेंडिंग जार में लेंगे आधा कप मूंगफली के दाने। मूंगफली के दानों को मैंने अच्छी तरह से भूनकर इनके छिलकों को हटा दिया है। इसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो ग्राइंड करते वक्त ध्यान रखिएगा कि हमें बहुत ही पाउडरी फॉर्म में करना है, इसे दरदरा नहीं रखना है। काफ़ी पाउडरी फॉर्म में आपको मूंगफली के दानों को पीस लेना है। इसके बाद हम एक बोल में ले रहे हैं एक कप दही, ये घर का फ्रेश दही है। एक हैंड विस्कर की मदद से मैं इसे अच्छी तरह से फेंट लूँगी। आप चाहें तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक ब्लेंडर का यूज़ भी कर सकते हैं। दही को अच्छे अच्छे से फेंटेंगे जिससे कि हमारा दही बहुत ही क्रीमी सी फॉर्म में आ जाए। ध्यान रखिएगा कि दही बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। दही को बिल्कुल क्रीमी क्रीमी सी फॉर्म में हमें लाना है। तो मैंने इसे अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए फेंटा है जिससे बहुत ही क्रीमी सा हो गया है। इसके बाद हमने जो मूंगफली के दानों को पीसा था उसके पाउडर को हम यहाँ पर डाल रहे हैं। तीन से चार चम्मच मैंने डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करने के लिए मैं यहाँ पर इस तरह का हैंड ब्लेंडर यूज़ कर रही हूँ। आप फिर से अगर आप चाहें तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक ब्लेंडर भी यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से चला लेंगे जिससे कि मूंगफली का जो पाउडर है वो दही में बहुत अच्छे से मिल जाएगा और हमारा जो दही है वो और ज़्यादा क्रीमी हो जाएगा। तो अच्छे से हमने इसे चला लिया है। बहुत ही बढ़िया सा टेक्सचर आ गया है हमारे dahi Ki Chutney में। बहुत ही क्रीमी क्रीमी सी लग रही है क्योंकि अभी आपको ये थोड़ी पतली लग रही होगी, लेकिन थोड़ी देर में अपने आप गाढ़ी पड़ जाएगी क्योंकि हमने इसमें मूंगफली का पाउडर डाला है। यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ स्वाद के अनुसार। अब हम बनाएंगे इसका तड़का। तो उसके लिए मैंने पैन में थोड़ा सा ऑयल डाला है गर्म होने के लिए। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें एक सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। इसके बाद मैं यहाँ पर एक चम्मच के करीब राई का दाना डाल रही हूँ और इसे अच्छे से हम चटकने देंगे। साथ ही साथ यहाँ पर मैंने एक चम्मच के करीब लिए हैं सफ़ेद तिल। तिल भी डाल देंगे और इन्हें अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है पिंच ऑफ हींग।
अच्छी तरह से भुनने देंगे सभी चीज़ों को। और यहाँ पे मैंने लिए हैं कुछ करी पत्ते। करी पत्ते डालने के बाद मैं एकदम से गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर दूंगी, जिससे कि हमारा तड़का जल ना जाए। और गैस का फ्लेम बंद करने के बाद मैं यहाँ पर वन फोर्थ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तड़का बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो हम अपनी chutney के ऊपर ये तड़का डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो हमारी यहाँ पर dahi ki chutney बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने फीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें।
अगर आपको रेसिपी पसंद आ गई हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबा दें। इस रेसिपी को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दें। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या फिर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।